इन आकृतियों में चतुर्भुज यानी quadrilateral E F G H जो यहाँ पर है, प्राप्त किया गया है क्रमबद्ध रूपांतरणों के द्वारा यानी ट्रांसफॉर्मेशंस के द्वारा चतुर्भुज ए बी सी डी पर। और हमें यह जानकारी भी दी गई है कोण ए का माप है उनहत्तर अंश, कोण बी का माप है 102 अंश, कोण जी का माप है 145 अंश और कोण एच का माप है 44 अंश। निम्नलिखित तथ्यों में से कौन सा तथ्य यह सिद्ध करता है कि यहाँ पर केवल जिन रूपांतरणों का उपयोग किया गया है वो है ट्रांसलेशंस, रोटेशंस, रिफ्लेक्शंस और डायलेशंस। इनके अलावा और किसी रूपांतरण का उपयोग नहीं किया गया है। या हम ये भी कह सकते हैं कि यदि हम केवल उपयोग करें स्थानांतरणों, घूर्णनों, परावर्तनों और फैलाव का, तब ये दोनों आकृतियाँ समरूप यानी सिमिलर होंगी। और अगर ये सही है तो हम बात कर रहे हैं समरूप चतुर्भुज यानी सिमिलर क्वाड्रिलेटरल्स की। या हम यूँ भी कह सकते हैं कि इनमें से कौन सा तथ्य, ये पहला तथ्य या ये दूसरा तथ्य या दोनों तथ्य अथवा कोई भी नहीं, यानी कि इनमें से कौन सा तथ्य पर्याप्त होगा ये निर्धारित करने के लिए कि ये दोनों चतुर्भुज समरूप हैं। जो कि एक और तरीका है कहने का कि हम इस एक से दूसरे में सिर्फ स्थानांतरणों, घूर्णन, परावर्तन और फैलाव के द्वारा ही जा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ इस पहले तथ्य से। तो हमें दिया गया है कोण सी का माप जो है 145 अंश और हमसे कहा गया है कि ये कोण यहाँ पर है 145 अंश यानी 145 डिग्रीज। तो इसे यहाँ लिख लेते हैं 145 अंश। और हमें यह भी बताया गया है कि कोण ई का माप है उनहत्तर अंश, तो ये कोण यहाँ पर है उनहत्तर अंश। तो इस जानकारी के आधार पर जो यहाँ दी गई है, हम जानते हैं इनमें से प्रत्येक चतुर्भुज के तीन कोणों के बारे में, और इस जानकारी के आधार पर हम चौथे कोण का पता लगा सकते हैं। और ये इसलिए संभव है क्योंकि हम जानते हैं कि चतुर्भुज के कोणों के माप का योग 360 अंश होता है। तो चलिए अब हम पता लगाते हैं माप इस कोण F का जो यहाँ पर है, और इसे हम नाम देते हैं X। तो ये हुआ x जमा उनहत्तर अंश जमा 145 अंश जमा 44 अंश जो कि बराबर है 360 अंश के। तो चलिए अब उपयोग करते हैं कैलकुलेटर का। तो x होगा 360 घटा ये सब, तो 360 घटा उनहत्तर घटा 145 घटा 44 होगा 102 अंश। तो ये कोण यहाँ पर है 102 अंश। अब ध्यान दीजिए इन दोनों में तीन कोण उभयनिष्ठ हैं यानी कॉमन हैं। ये यहाँ है उनहत्तर अंश, इसे अलग रंग देते हैं। तो ये कोण यहाँ पर है उनहत्तर अंश और ये भी उनहत्तर अंश है।
अब हम दूसरे कोण पर आते हैं तो ये कोण है यहाँ पर 102 अंश और ये भी 102 है। अब हम आते हैं इस कोण पर जो है 145 अंश, यानी 145 डिग्रीज, हरा रंग मैं इस्तेमाल कर चुका हूँ। और ये है इसका संगत कोण 145 अंश। और जब हम इन तीन कोणों का माप जानते हैं तो फिर इस अंतिम कोण का मतलब इस चौथे कोण का माप ज़ाहिर है वो चवालीस अंश होगा। तो 360 घटा 145, 102 और उनहत्तर तो हमें मिलेगा 44 अंश। You will get 44 degrees. तो अब हमारे पास हैं दो चतुर्भुज जिनमें से सभी कोण सर्वांगसम हैं एक दूसरे के। तो यदि हमारे पास ये दो आकार हैं और हमारे सभी संगत कोण यानी कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल सर्वांगसम हैं यानी कॉन्ग्रुएंट हैं एक दूसरे के, तब हम जानते हैं कि ये दोनों समरूप हैं। और अगर हम जानते हैं कि ये समरूप है तो हम ये भी जानते हैं कि हम एक से दूसरे में जा सकते हैं केवल कुछ रूपांतरणों के सहयोग द्वारा, जो कि सिर्फ़ दो विमाओं में से स्थानांतरित करना है, जैसे आप कुछ बिंदुओं पर इन्हें घुमा सकते हैं, या परावर्तन यानी रिफ्लेक्शन द्वारा आप इन्हें पलट सकते हैं, और फैलाव यानी डायलेशन द्वारा आप इनका आकार बड़ा या छोटा कर सकते हैं। तो पहला कथन निश्चित रूप से सही है। तो आइए अब देखते हैं कि क्या यह दूसरा कथन हमारी मदद कर सकेगा यह निर्धारित करने के लिए कि ये दोनों आकृतियाँ समरूप हैं। पर पहले चलिए इसे साफ कर लेते हैं ताकि हमें कुछ जगह मिल जाए अपना काम करने के लिए। तो मैं इसको यहाँ से साफ कर लेता हूँ और अब देखते हैं कि हमारा दूसरा कथन क्या कह रहा है। तो इसके अनुसार कोण डी का माप है चवालीस अंश, मतलब ये कोण है चवालीस अंश, और फिर कोण एफ का माप है 102 अंश, एंगल एफ is 102 degrees. तो एक बार फिर से हम पता लगा सकते हैं एक और कोण का इन दोनों आकृतियों में, और इसके द्वारा हम पता लगा पाएँगे अंतिम कोण का। और अगर हमारे पास इन चतुर्भुजों के अंदर के सभी कोणों की जानकारी हो तो हम तय कर पाएँगे कि वो समरूप हैं, और वो समरूप होंगे केवल तभी जब उनके सभी संगत कोण यानी चार संगत कोण सर्वांगसम हो एक दूसरे से। तो चलिए अब हम इसे करके देखते हैं और पता लगाते हैं इस अंतिम कोण का माप। इसका हम हिसाब लगा के देख लेते हैं अपने इस कैलकुलेटर दोस्त के द्वारा। तो ये होगा 360 घटा 102 घटा 145 घटा 44 माइनस फोर्टी फोर, जो कि बराबर है उनहत्तर अंश के। तो ये होगा उनहत्तर अंश यहाँ पर। ध्यान से देखिए, 102 अंश, उनहत्तर अंश और 44 अंश, और यहाँ पर 102 अंश, उनहत्तर अंश, 44 अंश, और ये अंतिम कोण होगा 145 अंश इसकी तरह। यदि इनमें से तीन कोण समान हैं तो चौथा कोण भी समान होगा। तो ये कोण इस कोण के संगत है।
ये कोण इस कोण के संगत है और ये कोण इस कोण के संगत है और अंत में ये कोण भी इस कोण के संगत होगा। अगर दो चतुर्भुजों के चारों अंतःकोण सर्वांगसम हैं, एक दूसरे के संगत हैं, तो ये निश्चित तौर पर समरूप यानी सिमिलर हैं और आप एक से दूसरे में जा सकते हैं ट्रांसलेशंस, रोटेशंस, रिफ्लेक्शंस और डायलेशंस के द्वारा। तो ये कथन भी सही है। तो वास्तव में ये दोनों पर्याप्त हैं ये तय करने के लिए कि केवल इन्हीं रूपांतरणों का प्रयोग किया गया था। तो इसीलिए ये दोनों उत्तर बिल्कुल सही हैं।